लोकसभा चुनाव 2024 के प्रथम चरण में 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 102 लोकसभा सीटों पर 19 अप्रैल को मतदान होगा। लेकिन एशिया के मशहूर फलौदी सट्टा बाजार ने प्रथम चरण में होने वाले मतदान की सभी 102 सीटों पर ताजा और सटीक सर्वे कर अनुमानित परिणाम के आंकड़े देश के सामने रख दिए हैं। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे में रातों रात हुए बड़े बदलाव ने पक्ष विपक्ष के कई बड़े बड़े नेताओं और मंत्रियों की नींद उड़ाकर रख दी है। प्रथम चरण की सभी 102 सीटों पर सट्टा बाजार द्वारा की गई ताजा सर्वे को देखें तो प्रथम चरण में madhya pradesh की छह लोकसभा सीटों पर 19 अप्रैल को मतदान होना है। फलौदी सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार madhya pradesh की इन छह में से एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है, तो वहीं अन्य सहित इंडी गठबंधन का madhya pradesh में खाता भी नहीं खुलेगा। भारतीय जनता पार्टी madhya pradesh की बची हुई सभी पांच लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश की दो ही लोकसभा सीटें हैं और एक ही प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार अरुणाचल प्रदेश की किसी भी लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। congress के साथ साथ अन्य और इंडी गठबंधन भी जीरो पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि अरुणाचल प्रदेश की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा असम राज्य की पांच लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार असम की इन पांच में से एक सीट पर congress पार्टी का कब्जा रह सकता है, लेकिन इंडी गठबंधन सहित अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। असम की बची हुई सभी चार लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। चार सीटें BJP को दे दी गई है। अंडमान निकोबार की एक ही लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, प्रथम चरण में चुनाव होना है और सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार अंडमान निकोबार की इस सीट पर congress पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकता है। अन्य सहित इंडी गठबंधन का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। भारतीय जनता पार्टी भी अंडमान निकोबार में congress से पीछे रहती हुई दिखाई दे रही है। BJP को अंडमान निकोबार में जीरो सीटें। इसके अलावा लक्षद्वीप की एक ही लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, एक ही चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार congress पार्टी का लक्षद्वीप में खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें, जबकि इंडी गठबंधन के सहयोगी दल द्वारा लक्षद्वीप में एक तरफा कब्जा किया जा सकता है। लक्षद्वीप में भी इंडी गठबंधन से भारतीय जनता पार्टी पीछे रहती हुई, पिछड़ती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। इसके अलावा मणिपुर की दो ही लोकसभा सीटें हैं और प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार मणिपुर की किसी भी सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। इंडी गठबंधन के साथ साथ अन्य को भी मणिपुर में जीरो सीटें दी गई है, जबकि मणिपुर की दोनों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। दोनों सीटें BJP को दे दी गई है। त्रिपुरा राज्य की टोटल सीटों में से एक लोकसभा सीट पर प्रथम चरण में चुनाव होना है।
जहां पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। त्रिपुरा में congress को जीरो सीटें, जबकि इंडी गठबंधन सहित अन्य को भी जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। त्रिपुरा की एक सीट पर चुनाव है प्रथम चरण में और वो भी सट्टा बाजार की सर्वे अनुसार भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। मिजोरम की भी एक ही लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, एक ही चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार मिजोरम की इस सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, लेकिन UPA के सहयोगी दल एमएनएफ द्वारा मिजोरम की इस सीट पर एक तरफा कब्जा किया जा सकता है। मिजोरम में भी भारतीय जनता पार्टी UPA से पिछड़ती हुई दिखाई दे रही है, BJP जीरो सीटें। इसके अलावा rajasthan की 12 लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार rajasthan में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें सट्टा बाजार दे रहा है। इसके अलावा अन्य सहित इंडी गठबंधन का भी खाता नहीं खुलेगा, जीरो सीटें, जबकि rajasthan की सभी 12 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। rajasthan की सभी 12 सीटें BJP के खाते में डाल दी गई है। इसके अलावा नागालैंड की एक लोकसभा सीट है और केंद्र शासित प्रदेश है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार नागालैंड की इस लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें, जबकि नागालैंड की इस लोकसभा सीट पर NDA के सहयोगी दल एनडीपीपी द्वारा एक तरफा कब्जा किया जा सकता है। NDA के सहयोगी दल एनडीपीपी द्वारा चुनावी मैदान में उतरने की वजह से BJP ने अपना उम्मीदवार यहां पर नहीं उतारा। इसके अलावा पांडुचेरी की एक लोकसभा सीट है, प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार पांडुचेरी की इस लोकसभा सीट पर congress पार्टी का एक तरफा कब्जा रहने वाला अनुमान लगाया गया है। पांडुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है, प्रथम चरण में चुनाव है, यहां पर अन्य सहित इंडी गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा। पांडुचेरी में भारतीय जनता पार्टी congress पार्टी से पिछड़ती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है, BJP जीरो। इसके अलावा सिक्किम की एक लोकसभा सीट है, केंद्र शासित प्रदेश है, प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार सिक्किम की इस लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जबकि UPA के सहयोगी दल एसकेएम द्वारा सिक्किम की इस लोकसभा सीट पर एक तरफा कब्जा किया जा सकता है। एक बार फिर से UPA से जो कह सकते हैं कि BJP पिछड़ती हुई यहां पर जीरो सीटें सिक्किम में। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की एक लोकसभा सीट पर प्रथम चरण में चुनाव होना है और उसी पर congress पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। छत्तीसगढ़ की एक ही सीट पर चुनाव है जो congress पार्टी के खाते में सट्टा बाजार डाल चुका है। अन्य सहित भारतीय जनता पार्टी का छत्तीसगढ़ में खाता भी नहीं खुलेगा। एक सीट जो जिस पर चुनाव है वहां पर congress जीत दर्ज कर सकती है। इसके अलावा तमिलनाडु राज्य की टोटल उनचालीस लोकसभा सीटें हैं, प्रथम चरण में चुनाव होना है। congress पार्टी तमिलनाडु की छह सीटों पर एक तरफा कब्जा कर सकती है, तो वहीं डीएमके को तमिलनाडु में अठारह सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा इंडी गठबंधन के सहयोगी दलों को चार सीटें मिल सकती है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में आठ सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है, तो वहीं NDA के सहयोगी दल पीएमके को तीन सीटें मिल सकती है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर की एक लोकसभा सीट पर प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार जम्मू कश्मीर की इस लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। congress के साथ साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी अब्दुल्ला की पार्टी को भी जीरो सीटें दी गई है, जबकि प्रथम चरण की इस एक लोकसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा उत्तराखंड राज्य की टोटल पाँच लोकसभा सीटें हैं, प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उत्तराखंड की किसी भी लोकसभा सीट पर congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। इंडी गठबंधन सहित अन्य को भी उत्तराखंड में जीरो सीटें सट्टा बाजार द्वारा दी गई है, जबकि उत्तराखंड की सभी पांचों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। पांच सीटें BJP को दे दी गई है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की आठ लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में चुनाव है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार उत्तर प्रदेश में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें, जबकि सपा यानी अखिलेश यादव को एक सीट दी गई है। इसके अलावा अपना दल का उम्मीदवार ही नहीं उतारा गया प्रथम चरण में। इसके अलावा आरएलडी को एक सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। तो वहीं छह लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। इसके अलावा मेघालय की दो लोकसभा सीटें हैं, केंद्र शासित प्रदेश सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार मेघालय की एक लोकसभा सीट पर congress पार्टी का एक तरफा कब्जा रह सकता है। मेघालय की एक सीट सट्टा बाजार congress के खाते में डाल चुका है, जबकि मेघालय की एक लोकसभा सीट पर NDA के सहयोगी दल एनपीपी का भी कब्जा रहने वाला अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। एनपीपी द्वारा चुनावी मैदान में उतरने की वजह से मेघालय में भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवार को चुनावी मैदान में नहीं उतारा। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल की तीन लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में 19 अप्रैल को मतदान होगा। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार पश्चिमी बंगाल की इन तीन सीटों में से किसी भी सीट पर congress पार्टी सहित इंडी गठबंधन का खाता भी नहीं खुलेगा। इसके अलावा टीएमसी यानी ममता बनर्जी को भी इन तीनों सीटों में से किसी भी लोकसभा सीट पर कामयाबी हासिल हो नहीं हो सकती है। पश्चिमी बंगाल की जीरो सीटें टीएमसी को प्रथम चरण में दी गई है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी पश्चिमी बंगाल में प्रथम चरण की सभी तीनों लोकसभा सीटों पर एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकते हैं। तीनों सीटें BJP के खाते में जा रही है। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य की पाँच लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार इन पाँच में से एक सीट पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा उद्धव ठाकरे और शरद पवार के गुट को जीरो सीटें प्रथम चरण में मिलती हुई दिखाई दे रही है। एनसीपी यानी अजीत पवार गुट की एनसीपी ने अभी तक अपने उम्मीदवार प्रथम चरण में नहीं उतारे। इसके अलावा शिंदे गुट वाली शिवसेना ने भी BJP गठबंधन के बाद अपने उम्मीदवार इन पांचों सीटों पर नहीं उतारे। महाराष्ट्र में अन्य भी जीरो सीटों पर सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि महाराष्ट्र की सभी प्रथम चरण की चार सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। चारों सीटें BJP को दे दी गई है। इसके अलावा बिहार राज्य की चार लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में चुनाव होना है। सट्टा बाजार की ताजा सर्वे के अनुसार प्रथम चरण में congress पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा, जीरो सीटें, जबकि आरजेडी लेफ्ट सहित इंडी गठबंधन का भी खाता नहीं खुलेगा, जीरो सीटें। हमको एक सीट और एलजेपी को एक सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। जेडीयू ने अपना कोई उम्मीदवार इन सीटों पर नहीं उतारा, इसलिए जीरो सीटें। तो वहीं बिहार की दो लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। फर्स्ट चरण की सभी 102 सीटों के सर्वे को आसान भाषा में समझें तो सट्टा बाजार की ताज सर्वे के अनुसार प्रथम चरण की 102 सीटों में से तेरह सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है। 21 राज्यों की इन तेरह सीटों पर congress पार्टी को कामयाबी हासिल हो सकती है। तो वहीं अन्य के खाते में चौंतीस सीटें जाने का अनुमान है। प्रथम चरण में NDA और UPA के सहयोगी दलों के खाते में चौंतीस सीटें जाने का अनुमान है। इन चौंतीस में से 26 सीटें congress के जो सहयोगी दल हैं उनकी है, यानी इंडी गठबंधन के यानी UPA की 26 सीटें हैं। प्रथम चरण में 26 सीटों पर जो अन्य का UPA दल है वो कब्जा कर सकता है। तो वहीं इन चौंतीस में से आठ सीटों पर BJP के जो सहयोगी दल हैं, NDA के दल हैं, वो कब्जा कर सकते हैं। यानी प्रथम चरण में NDA के सहयोगी दलों को आठ सीट मिलने का अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है। इसके अलावा प्रथम चरण में भारतीय जनता पार्टी 102 में से पचपन लोकसभा सीटों पर एक तरफा कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। BJP को प्रथम चरण में पचपन सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। ऐसे में UPA के पास तेरह सीटें तो congress की और 26 सीटें इंडी गठबंधन की, यानी टोटल उनचालीस सीटें मिल सकती है। यानी UPA को प्रथम चरण में उनचालीस सीटें मिलने का अनुमान है। तो वहीं NDA में पचपन सीटें भारतीय जनता पार्टी की, आठ उनके सहयोगी दलों की, यानी टोटल तिरसठ लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण में NDA गठबंधन को कामयाबी हासिल होने वाला अनुमान सट्टा बाजार द्वारा लगाया गया है।